नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब पर आप देख रहे हो Vipediting Channel. और अभी आपने जो ये वीडियो देखा वैसा वीडियो आप क्रिएट करना चाहते हो तो ये वीडियो पूरा ध्यान से देखें। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको है जो काइन मास्टर एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करके आपको ओपन कर लेनी है। तो दोस्तों काइन मास्टर एप्लीकेशन का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों काइन मास्टर एप्लीकेशन ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके पास आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले तो जो न्यू प्रोजेक्ट है उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। बाद में यहाँ पे रेशियो सिलेक्ट कर लेना है आपको। तो मैं यहाँ पे ये जो रेशियो है वो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो ये रेशियो मैंने सिलेक्ट कर दिया है। अभी आपको क्रिएट पर क्लिक कर लेना है। क्रिएट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, यानी कि आपके मोबाइल के सभी फोल्डर यहाँ आ जाएंगे जिसमें फ़ोटो है और वीडियो है। तो दोस्तों यहाँ से आपको सबसे पहले तो जो बैकग्राउंड फ़ोटो है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं बैकग्राउंड फ़ोटो सिलेक्ट कर रहा हूँ। दोस्तों अभी मैंने फ़ोटो सिलेक्ट कर दिया है। अभी आपको इस फ़ोटो पर इस तरह क्लिक करना है। बाद में आपको यहाँ पे क्लिक करना है और सबसे पहले तो जो ये स्टार्ट पोजीशन है उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है और इस तरह आपको फ़ोटो को जूम कर देना है। यहाँ पे इस तरह फ़ोटो को जूम कर देना है। तो ये जो फ़ोटो है मैंने जूम कर दिया है। अभी आपको यहाँ पे एंड पोजीशन है उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ये जो फ़ोटो है आपको यहाँ पे जूम कर देना है। बाद में आपको बाहर आ जाना है। तो दोस्तों बाहर आने के बाद आपको उस फ़ोटो पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको पीछे की तरफ ये जो फ़ोटो है वो 30 सेकंड तक आपको खींच लेना है। 30 सेकंड आपको पीछे खींच लेना है फ़ोटो, क्योंकि अपना जो ये वीडियो है वो 30 सेकंड का है। तो यहाँ पे हम ये जो फ़ोटो है वो 30 सेकंड तक खींच लेंगे। तो यहाँ पे मैं 30 सेकंड पीछे खींच लेता हूँ। बाद में आपको यहाँ पे लेयर पर क्लिक करना है, मीडिया में जाना है और एक दूसरा जो फ़ोटो है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों ये जो फ़ोटो है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। बाद में ये फ़ोटो को इस तरह जूम कर देना है आपको। तो यहाँ पे ये जो फ़ोटो है मैंने जूम कर दिया है और यहाँ पे सेट कर दूंगा। अब ये फ़ोटो अभी यहाँ पे सेट हो चुका है। अभी दोस्तों आपको यहाँ पे लेयर पर क्लिक कर लेना है और दूसरा एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ये फ़ोटो सिलेक्ट कर दिया है। अभी ये जो फ़ोटो है उसको इस तरह जूम कर लेना है और यहाँ पे आपको ये फ़ोटो सेट कर देना है। तो अभी ये जो फ़ोटो है वो सेट हो चुका है। अभी इतना होने के बाद दोस्तों फिर से आपको लेयर में जाना है और दूसरा एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों ये जो फ़ोटो है मैंने सिलेक्ट कर दिया है। अभी आपको ये जो फ़ोटो है यहाँ पे आपको सेट कर देना है। इस तरह जूम कर लेंगे और ये जो फ़ोटो है वो आपको यहाँ सेट करना है। अभी दोस्तों इस फ़ोटो पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ क्रॉपिंग पर क्लिक करना है। मास्क है यहाँ पे ऑन कर देना है और यहाँ से आपको ये जो मास्क है यहाँ पे तीस कर देंगे और यहाँ से आपको इस तरफ कर लेना है। इतना होने के बाद दोस्तों आपको फिर से ये जो फ़ोटो है उसके ऊपर क्लिक करना है। तीन लाइनिंग पर इस तरह क्लिक कर लेना है और डुप्लीकेट आपको कर देना है। तो ये जो फ़ोटो है मैंने डुप्लीकेट कर दिया है। अभी दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आना है और रोटेट पर क्लिक करना है और ये जो फ़ोटो है इसको रोटेट कर देना है इस तरह। इस तरह रोटेट करना है, बाद में बाहर आना है। बाहर आने के बाद इस तरह आपको नीचे जाना है और यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जो उसकी ओपेसिटी है वो आपको कम कर देनी है, यानी आपको जो शेडो का इफेक्ट देखने को मिलेगा यहाँ पे। तो इस तरह आपको कर लेना है। बाद में दोस्तों यहाँ पे बाहर आना है। बाहर आने के बाद आपको लेयर पर क्लिक करना है, स्टिकर पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक स्टिकर सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों ये स्टिकर आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ पे स्टिकर पर क्लिक करने के बाद स्पेशल इफेक्ट में जाना है और यहाँ पे आपको स्टिकर मिल जाएंगे, वो आपको डाउनलोड कर लेने हैं। तो यहाँ पे स्टिकर डाउनलोड हो जाने के बाद यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने स्टिकर सारे डाउनलोड कर लिए हैं। तो दोस्तों यहाँ से मैं स्टिकर सिलेक्ट कर लूँगा। तो दोस्तों ये जो स्टिकर है, ये जो स्टिकर है मैंने सिलेक्ट कर दिया है और ये स्टिकर अभी यहाँ सेट हो चुका है। तो दोस्तों इतना कर लेना है, बाद में बाहर आना है। बाहर आने के बाद आपको ये जो फ़ोटो है टेक्स्ट वाला पीएनजी फ़ोटो है उसके ऊपर क्लिक करना है। बाद में आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे एनिमेशन सेट आपको कर देना है इस तरह। तो यहाँ पे ये जो एनिमेशन मैंने सेट कर दिया है। अभी दोस्तों आपको इस तरह की इफ़ेक्ट देखने को मिलेगी। अभी आपको यहाँ पे दूसरा एक स्टिकर ले लेना है। तो यहाँ पे स्टिकर पर क्लिक करूँगा, बाद में यहाँ से मैं ये जो स्टिकर है मैंने सिलेक्ट कर दिया है, तो आपको इस तरह की इफ़ेक्ट देखने को मिलेगी। तो इस तरह आपको कर लेना है। तो दोस्तों अभी ये जो वीडियो पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अभी इस वीडियो में अगर आप सॉन्ग ऐड करना चाहते हो तो ऑडियो पर क्लिक करना है, सॉन्ग पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपके मोबाइल के सभी सॉन्ग आ जाएंगे। तो यहाँ से आपको कोई भी 30 सेकंड का जो सॉन्ग है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने 30 सेकंड का सॉन्ग है वो सिलेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों ये 18 सेकंड का सॉन्ग है, तो आप यहाँ पे 30 सेकंड का सॉन्ग सिलेक्ट कर लेना है। अभी मैं बाहर आ जाऊँगा। तो दोस्तों यहाँ पे बाहर आने के बाद यहाँ आपको सभी फ़ोटो है और स्टिकर है उसको यहाँ पीछे की तरफ आपको 30 सेकंड पीछे की तरफ खींच लेना है। इस तरह कोई भी फ़ोटो छूटना नहीं चाहिए या स्टिकर छूटना नहीं चाहिए, आपको पीछे की तरफ सभी फ़ोटो और स्टिकर पीछे की तरफ खींच लेना है। तो दोस्तों इस वीडियो में जो भी मैंने PNG photo और बैकग्राउंड फ़ोटो यूज़ किए हैं वो मैं मेरी टेलीग्राम की जो चैनल है Vipediting उसमें मैं दे दूंगा, तो वहां से आप ये पूरा मटेरियल डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों अभी ये जो वीडियो है वो पूरी तरह से तैयार है। अभी आपको ये वीडियो सेव करना है, तो वीडियो सेव करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है, बाद में रिजोल्यूशन सिलेक्ट कर लेना है, फ्रेम रेट सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे सेव पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक करो, शेयर करो और कमेंट में लिखना मत भूलना।